दोस्तों, आजकल सुप्रीम कोर्ट में कई ऐसे मामलों की सुनवाई हो रही है जिस पर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की एक टिप्पणी खबर बन जा रही है, क्योंकि उस टिप्पणी में सीजेआई साहब की कही गई बातों को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से की गई तल्ख टिप्पणियों में गिना जा रहा है। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। इस बार सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ है, किस मामले पर ऐसी सुनवाई हुई जिससे सीजेआई साहब का तल्ख अंदाज दोबारा देखने को मिला, आखिर वो कौन सा मामला था, दोस्तों इस खबर में आपको हम बताएँगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the nation. आपके सवालों का जवाब देने नहीं, ऑर्डर पास करने के लिए बैठा हूं। ये इतनी बड़ी बात सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने तल्ख अंदाज में कही है। दोस्तों, किस मामले पर कही है ये भी सुन लीजिए। इस वक्त आपके स्क्रीन पर आपको हम जनसत्ता की खबर दिखा रहे हैं। ये खबर कहती है कि शिवसेना के दो गुटों उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे के बीच तकरार पर chief justice of India D Y Chandrachud की अगुवाई वाली बेंच, यानी उनके नेतृत्व में जो बेंच थी दोस्तों, उसके द्वारा 28 फरवरी को सुनवाई की गई। ये जो सुनवाई है, ये सुनवाई जब कोर्ट के अंदर शुरू हुई, इस सुनवाई पर जब कार्यवाही शुरू हुई, तो कार्यवाही शुरू होने के बाद चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ एक मामले को मेंशन कर रहे थे। इसी दौरान होता यह है कि एक वकील उनसे बार-बार काउंटर सवाल करने लगते हैं और बार-बार काउंटर सवाल करते हैं, वो रुकते नहीं हैं, जिस पर मुख्य न्यायाधीश ने कड़ी आपत्ति जताई और बहुत ज्यादा गुस्से में वो नजर आए। वकील साहब ने जब बार-बार टोका तो इस पर चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने नाराजगी जताते हुए कहा, हम यहाँ आपके सवालों का जवाब देने के लिए नहीं बैठे हैं, बल्कि ऑर्डर पास करने के लिए बैठे हैं, दैट्स ऑल। हालाँकि अगर बात की जाए सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई की, तो स-, दोस्तों सीजेआई साहब के जो तल्ख अंदाज है ये पहले भी देखने को मिला है। कौन से मामले में देखने को मिला है मैं वो आप, आपको आगे बताऊँगी, आ, क्योंकि इससे पहले वो जो खबर थी वो भी हम आप तक पहुँचा चुके हैं। लेकिन क्योंकि मामले में बहुत ज्यादा सिमिलैरिटीज हैं, आप ये समझ सकते हैं कि थोड़े ही समय के अंतराल पर ये सीजेआई साहब की तरफ से दूसरी तल्ख टिप्पणी है। तो आखिर वो जो मामला था वो क्या था वो भी आपको आगे बताएँगे, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि ये जो सुनवाई हुई, इस सुनवाई के साथ साथ एक और मामला सुप्रीम कोर्ट से सामने आया, जहाँ सीजेआई साहब की तो तल्ख टिप्पणी नहीं सुनने को मिली, लेकिन जस्टिस बी आर गवई की बेंच द्वारा जो तल्ख टिप्पणी थी दोस्तों वो सुनने को मिली। क्या था मामला ये भी आपको बता देते हैं। ये वाला जो मामला है ये पहले वाले मामले से बिल्कुल अलग था। Justice B R Gavai virtual पेशी पर नाराज हो गए, हो गए थे। जनसत्ता की खबर के मुताबिक जस्टिस बी आर गवई की बेंच एक मामले की सुनवाई कर रही थी। इस दौरान होता यह है कि एक एडवोकेट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश होते हैं, यानी वर्चुअल तौर पर पेश होते हैं। इस पर जस्टिस गवई ने उन्हें रोक दिया। जस्टिस बी आर गवई ने कहा कि हम मंगलवार हो, बुधवार हो और बृहस्पतिवार हो, यानी गुरुवार को हम वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग की इजाजत नहीं दे रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि फिजिकल अपेयर हो, यानी आप कोर्ट में आकर अपेयर हो, कोर्ट में आकर पेश हो और वहां हमसे इस पूरे मामले की सुनवाई करें, इस पूरे मामले पर बहस करें। उन्होंने इस मामले पर नाराजगी एक कारण की वजह से जताई दोस्तों। वो कारण क्या था वो सुनिए। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में पिछले हफ्ते जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस सीटी रवि कुमार की एक बेंच ने कोर्ट नंबर 6 में वर्चुअल हियरिंग की सुविधा बंद करा दी थी। क्यों कराई थी? इसलिए कराई थी क्योंकि बेंच एक मामले की सुनवाई कर रही थी। इस दौरान पहले वकील ने बताया कि वो कोर्ट नंबर एक में है। बाद में वकील साहब जब मैटर जो है वो दोबारा मेंशन होता है तो वो बोल, पहले उन्होंने बोला कि मैं कोर्ट नंबर एक में हूं, दूसरी बार जब मेंशन होता है तो बोलते हैं कि वर्चुअली वो जुड़ जाते हैं, यानी वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ जाते हैं। अब वकील साहब के इसी झूठ पर बेंच ने नाराजगी जताई, बेंच काफी ज्यादा नाराज हो गई। इसी के चलते तीन दिन वर्चुअल हियरिंग की परमिशन के लिए कोर्ट ने इनकार कर दिया। जस्टिस बी आर गवई ने क्या कहा दोस्तों, उनकी बेंच ने क्या कहा, ये हम आपको बता चुके हैं। हालांकि देखिए, CJI D Y Chandrachud virtual hearing की तारीफ कर चुके हैं और उन्होंने इसको आगे बढ़ावा देने की भी बात कई बार कही है। हाईकोर्ट में भी इसको बढ़ावा देने की बात वो बार-बार कहते आए हैं। हाईकोर्ट में जो जज इस पूरी प्रक्रिया के पक्ष में नहीं है, उनको लेकर भी डीवाई चंद्रचूड़ साहब काफी आ, समय नाराजगी भी जाहिर कर चुके हैं दोस्तों। अब जो मामला शुरुआत में हमने आपको बताया, जिसका जिक्र हम कर रहे थे कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब की तरफ से पहली तल्ख टिप्पणी नहीं है, इससे पहले भी उनके द्वारा ऐसी ही तल्ख टिप्पणी की गई थी, तो क्या मामला था ये भी आपको बता देते हैं। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा था दोस्तों कि सवालों का जवाब देने के लिए नहीं बल्कि ऑर्डर पास करने के लिए बैठे हैं। ये बात उन्होंने इस वाले पहले मैटर में कही जो हमने आपको बताया। लेकिन जैसा हमने कहा, ये ऐसा पहला मामला नहीं है जब सीजेआई साहब की इतनी तल्ख टिप्पणी सामने आई। इससे पहले भी वो एक मामले में सामने वाले वकील साहब को तल्ख अंदाज में जवाब दे चुके हैं। वो मामला भी इसी महीने, बल्कि आप समझ सकते हैं महज आठ दिन पहले सामने आया था। बीस फरवरी को लाइव लॉ पर खबर छपी, जनसत्ता पर खबर छपी, तमाम जितने भी मीडिया संस्थान हैं, अखबार हैं, वेबसाइट्स हैं, उन पर यह खबर छपी। मामला क्या था वो सुनिए। मामला ये था दोस्तों, इस वक्त आपके स्क्रीन पर आपको हम लाइव लॉ की खबर दिखा रहे हैं। ये खबर कहती है कि पीआईएल याचिकाकर्ता एडवोकेट अश्विनी उपाध्याय ने पुरुषों और महिलाओं के लिए शादी की एक समान उम्र की मांग वाली याचिका दाखिल की थी। यानी उनकी मांग, उनकी मांग ये थी याचिका के जरिए कि पुरुष और महिलाओं की शादी की जो उम्र है वो एक जैसी हो जानी चाहिए, समान हो जानी चाहिए। फर्ज कीजिए अगर लड़की की 18 साल है, लड़के की भी 18 साल होनी चाहिए। अगर लड़के की 21 साल है तो लड़की के भी 21 साल होनी चाहिए। ये मांग इन्होंने याचिका के जरिए की थी। अब इस याचिका को भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी डीवाई चंद्रचूड़ साहब की बेंच ने खारिज कर दिया। खारिज करने के साथ साथ सुनवाई में क्या हुआ ये बताने के लिए इस वक्त आपकी स्क्रीन पर आपको जनसत्ता की खबर दिखा रहे हैं दोस्तों। ये खबर साफ तौर पर कहती है कि chief justice of India D Y Chandrachud, justice P S Narasimha और जस्टिस जेबी पारदीवाला की बेंच ने इस पूरे मामले पर सुनवाई की। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने इस पूरे मामले पर सुनवाई करते हुए एडवोकेट अश्विनी उपाध्याय से कहा कि आप कह रहे हैं कि महिलाओं की शादी की उम्र 18 नहीं बल्कि 21 साल होनी चाहिए। अगर हम 18 साल की समय सीमा खत्म कर देंगे तो कोई सीमा ही नहीं बचेगी। ऐसे में तो कोई 5 साल की उम्र में भी शादी कर सकता है। इस पर अश्विनी उपाध्याय ने कहा कि 18 साल और 21 साल की दो अलग अलग उम्र सीमा मनमानी है। संसद में पहले से ही इस कानून पर बहस चल रही है। अब इस पर जस्टिस पीएस नरसिम्हा ने कहा कि अश्विनी उपाध्याय को उन्होंने टोका। उन्होंने कहा कि आप खुद ही बोल रहे हैं कि संसद में बहस चल रही है, तो संसद में जब इस कानून पर बहस चल रही है फिर आप हमारे पास क्यों आए हैं? इस पर उपाध्याय साहब कहते हैं कि आप मामले को स्थगित कर दीजिए, यानी आप मामले को टाल दीजिए। उपाध्याय ने तर्क दिया कि अगर 18 साल की समय सीमा खत्म कर दी जाती है तो ये अपने आप 21 साल हो जाएगा। उन्होंने हिंदू मैरिज एक्ट का हवाला दिया। इस पर सीजेआई ने इसे दिखाने के लिए कहा कि वो जिसकी बात कर रहे हैं वो आप दिखाइए। अब चीफ जस्टिस ने जब उन्होंने दिखाया तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आर्टिकल 32 का मजाक बनाने की आपको जरूरत नहीं है। हमें अकेले संविधान के, हम अकेले कस्टोडियन नहीं है। संसद खुद कानून बना सकती है, तय भी कर सकती है। कुछ मामले संसद के लिए भी छोड़ देने चाहिए क्योंकि वो संसद के ऊपर है कि वो किस कानून को बनाना चाहेंगे और किस कानून को नहीं। इस पर अश्विनी उपाध्याय ने कहा कि हमें लॉ कमीशन जाने की अनुमति दे दीजिए। फिर सीजेआई चंद्रचूड़ ने उनसे सवाल किया कि आपको किसी ने लॉ कमीशन जाने से रोका है क्या, आप जा सकते हैं। अब उपाध्याय उपाध्याय जी ने जवाब दिया कि नहीं, रोका तो नहीं है। फिर चंद्रचूड़ साहब ने पूछा फिर आपको छूट क्यों चाहिए? चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ की इस टिप्पणी पर उपाध्याय साहब ने कहा कि इस मामले को हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफर करने का फायदा क्या रह गया, ये वो बोलते हैं। इसी बात पर चीफ जस्टिस साहब बहुत ज्यादा तल्ख हो गए दोस्तों। उन्होंने कहा कि हम आपकी राय सुनने के लिए नहीं बैठे हैं, हम यहाँ पर संवैधानिक ड्यूटी पूरी करने के लिए बैठे हैं, ना तो आपको और ना ही किसी पार्टी को खुश करने के लिए बैठे हैं। आप हमारे जैसा महसूस करते हैं, आप कोर्ट के लिए जैसा भी महसूस करते हैं, इस पर हमें आपकी टिप्पणी की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। आप बार के सदस्य हैं, हमारे सामने बहस करें, ये कोई पॉलिटिकल फोरम नहीं है। तो महज आठ दिनों के भीतर भीतर सीजेआई साहब की दूसरी तल्ख टिप्पणी है दोस्तों। पहली टिप्पणी आपको बता चुकी हूं, दूसरी टिप्पणी अभी आपको बताई।
जहां उन्होंने कहा कि मैं ऑर्डर देने के लिए नहीं बैठा हूं, माफ कीजिएगा, सवाल सुनने के लिए हम यहाँ पर नहीं बैठे हैं, हम यहाँ पर ऑर्डर देने के लिए बैठे हैं। सीजेआई साहब की जो टिप्पणी है अब वायरल होती चली जा रही है और भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ एक बार फिर से सुर्खियों में है दोस्तों। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का ये जो पूरा फैसला है जिस मामले में सामने आया है उस मामले का निष्कर्ष कब तक निकलेगा, ये इससे जुड़ी खबर अभी तक सामने नहीं आई है। जैसे ही वो अपडेट सामने आती है हम फिर हाजिर हो जाएंगे। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।